Hello everyone this is Purwa और ये वीडियो है उन स्टूडेंट्स के लिए जो लोग Gossner college रांची का Intermediate या फिर graduation के फॉर्म का वेट कर रहे हैं कि फॉर्म कब आएगा, ठीक है? तो देखो कॉलेज की ओर से आपका नोटिस आया है। नोटिस आपका कहता है कि online application form of admission for the intermediate and UG यानी कि under graduate will be published next week on the college official website. यानी कि अगले हफ्ते आपका Intermediate साथ ही साथ graduation का दोनों का साथ में फॉर्म आ रहा है, ठीक है? तो अब देखो एडमिशन का प्रोसेस आपका ये होता है कि आप लोग फॉर्म भरोगे अपने चॉइस के अकॉर्डिंग ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन। उसके बाद उसमें आप लोग अपना बेसिक डिटेल्स वगैरह डालोगे, अपना डॉक्यूमेंट्स वगैरह सबमिट करोगे, सिग्नेचर, फ़ोटोज़ वगैरह। उसके बाद आपका सबसे मेन जो है वो आपका टेंथ का रिज़ल्ट और ट्वेल्थ का रिज़ल्ट। जो लोग graduation कर रहे हैं उनके लिए ट्वेल्थ का रिज़ल्ट, जो लोग Intermediate करना चाहते हैं उनका टेंथ का रिज़ल्ट, ठीक है? तो वो लोग मार्क्स वगैरह डालेंगे। उसके बाद हो सकता है अभी आपका टेंथ का रिज़ल्ट नहीं आया हो तो कॉलेज बोले कि आप लोग प्रीवियस ईयर का मार्क्स वगैरह डाल सकते हैं, वो आप लोग नोटिस और प्रोस्पेक्टस का वेट कर लो। उसके बाद आप लोग मार्क्स वगैरह एंटर करोगे, फॉर्म का जो भी प्राइस होगा आठ सौ या फिर एक हज़ार, वो पेमेंट करोगे। उसके बाद उसके बाद एक दो सप्ताह बाद कॉलेज जो है वो आपका मेरिट बेसिस पर कट ऑफ निकालती है कि इतना परसेंट से ऊपर वालों का एडमिशन यहाँ पर हो जाएगा। यानी कि मानकर चलिए मैथ्स वालों का एटी परसेंट कट ऑफ आता है, यानी कि एटी परसेंट से एबव जिनका भी आया है उनका सिलेक्शन हो जाएगा। उसके बाद फिर कॉलेज जो है सिलेक्शन लिस्ट भी निकालती है। उसके बाद जो जो जिनका जिनका नाम आता है वो लोग कॉलेज में जाकर जितना भी उनका फ़ीस स्ट्रक्चर होता है वो लोग जाकर एडमिशन ले लेते हैं। अब देखो फ़ीस स्ट्रक्चर तो यहाँ पर कॉलेज आउट नहीं करती है, लेकिन एवरेज में मैं आपको बता रही हूँ Intermediate का आपका यहाँ पर पंद्रह से अठारह हज़ार तक लगेगा और बाकी graduation का आपका वही पच्चीस से तीस, पैंतीस, चालीस ऐसे जाता है। डिपेंड करता है आपका कौन सा डिपार्टमेंट है। बाकी आपका मेरिट में सिलेक्शन होने के बाद आपका वहाँ पर कितना फ़ी लग रहा है वो वहाँ पर लिखा रहेगा। मैं आप, मैंने आपको जो अभी फ़ीस स्ट्रक्चर बताया है यह आपका एवरेज है, ओके। बाकी कॉलेज की बात करूँ तो कॉलेज अच्छा है, कैंपस भी अच्छा है, टीचर्स भी अच्छे हैं, पढ़ाई ठीक ठाक होती है, एवरेज होती है। बाकी कुछ कुछ डिपार्टमेंट्स के काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। यहाँ पर कुछ आपका वोकेशनल कोर्सेज वगैरह भी हैं। बाकी कॉलेज में आपका एनसीसी है, एनएसएस है, ऑडिटोरियम है, मास कम्युनिकेशन वगैरह सब है। तो इसके अलावा और कुछ आपको जानना हो तो आप लोग मेरे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। Thank you.